Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने राज्यों के पुनर्गठन को बहुत ही डिटेल में समझा था। थ्योरी सेक्शन में 1956 से 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेशों से लेकर वर्तमान में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश कब कब कैसे कैसे बने, इन सभी को हमने बहुत ही डिटेल में कवर किया था। आज के इस वीडियो में हम उसी के mcq सेक्शन को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, आपको MCQs तभी समझ में आएंगे, तभी आपको अच्छे लगेंगे जब आपने वो वीडियो देखा होगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको पिछले वीडियो की लिंक दी गई है, आप उस वीडियो को पहले देख लीजिएगा, थ्योरी सेक्शन को देख लीजिएगा, तो आपको सभी MCQs जो आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे बहुत ही इजीली समझ आ जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। आइए शुरू करते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि राज्य पुनर्गठन से कैसे क्वेश्चन हमें एग्जामों में देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा किस वर्ष दिया गया था? तो देखिए यहां पर दो राज्यों की हमें बात करनी पड़ेगी, गोवा और दमन और दीव, है ना। ये दो राज्य हमारे दमन और दीव और गोवा। गोवा और दमन और दीव 1961 तक पुर्तगालियों के अंडर में थे। भारत सरकार के द्वारा 1961 में ऑपरेशन विजय अभियान चलाकर इन्हें भारत संघ में मिलाया गया था और आगे चलकर अगले ही साल 1962 में 12वां संविधान संशोधन किया गया था, 12वां संविधान संशोधन, और इसके माध्यम से इन दोनों को एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था, गोवा, दमन और दीव। आगे चलकर 1987 में गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया और यह भारत का 25वां राज्य बन गया। और दमन और दीव ये पहले भी यूनियन टेरिटरी थी और अभी भी यूनियन टेरिटरी है, लेकिन गोवा अलग हुआ और 1987 में इसे 25वां राज्य भारत का बना दिया गया। ओके, तो आंसर डी यहां पर सही हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं, 1 नवंबर सन 2000 को एमपी से अलग करके किस राज्य का गठन किया गया था? वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी सिंपल। 1 नवंबर सन 2000 को मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ राज्य को अलग किया गया और यह भारत का 26वां राज्य बनाया गया। नवंबर मंथ में सन 2000 में देखिए 3 राज्य बनाए गए थे। 26वां राज्य 1 नवंबर सन 2000 को छत्तीसगढ़ एमपी से अलग करके बनाया गया। इसके बाद 9 नवंबर सन 2000 को 27वें राज्य के रूप में हम, हमें उत्तराखंड देखने को मिलता है, जो कि यूपी से अलग होकर बनाया गया था।
छह दिन बाद 15 नवंबर सन 2000 को 28वें राज्य के रूप में हमें झारखंड राज्य देखने को मिलता है, जो कि यूपी से अलग करके बनाया गया था। तो इस तरह 26वां राज्य छत्तीसगढ़, 27वां उत्तराखंड और 28वां राज्य बनता है झारखंड, किससे अलग करके? बिहार। यहां पर एमपी से अलग करके पूछा गया है तो यह बना था कौन? छत्तीसगढ़। कब? 1 नवंबर सन 2000 को। क्लियर? आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट दे देता हूं फ्रेंड्स। Crazy gk trick की एप्लीकेशन पर आप सभी के लिए पॉलिटी की लाइव बैचेस शुरू हो चुकी है। 14 नवंबर से ये बैचेस आपके लिए अवेलेबल है crazy gk trick के एप्लीकेशन पर। अगर आप पॉलिटी डेप्थ में जाकर पढ़ना चाहते हैं, डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप crazy gk trick application को प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर आपको सभी कोर्सेस अवेलेबल हो जाएंगे इंडिविजुअली सभी सब्जेक्ट के, साथ ही साथ पॉलिटी भी अवेलेबल हो जाएगा। ओके, आई होप अपडेट अच्छा लगा होगा। आगे आ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। 1950 में भारतीय क्षेत्रों को किस रूप में अनुसूचित नहीं किया गया था? तो 1950 में देखिए जो संविधान लागू किया गया था फ्रेंड्स, उसमें भारतीय राज्य क्षेत्रों की चार कैटेगरी बनाई गई थी। आप जानते हैं ए, बी, सी और डी। ए में वो क्षेत्र जो कि ब्रिटिश स्टेट है, ब्रिटिश प्रांत के हैं। बी में देशी रियासतों को सम्मिलित किया गया था। सी में चीफ कमिश्नरी क्षेत्र को जगह दी गई थी और डी में अंडमान निकोबार द्वीप को जगह दी गई थी। तो इस तरह हमें चार पार्ट देखने को मिलते हैं 1953 के भारत के संविधान में भारतीय संघ के। तो कौन सा क्षेत्र नहीं था? तो भारतीय स्टेट के नाम से हमें कोई एरिया देखने को नहीं मिलता 1950 में। आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य किस राज्य को विभाजित करके बनाया गया है? अभी हमने बात की आई थी झारखंड भारत का 28वां राज्य बना था, आप जानते हैं। 28वें राज्य के रूप में किससे अलग किया गया था? तो इसे बिहार राज्य से अलग किया गया था। कब किया गया था? 15 नवंबर सन 2000 को। और यह भारत का 28वां राज्य बनाया गया था झारखंड। किससे अलग हुआ था? बिहार राज्य से अलग करके बनाया गया था। ओके, नेक्स्ट देखिए, एस के धर आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? एस के धर आयोग की बात की गई है फ्रेंड्स, तो एस के धर आयोग का गठन 1948 में किया गया था। भाषा के आधार पर राज्यों के गठन पर सिफारिशें देने के लिए इस आयोग का गठन 1948 में किया गया था। आंसर बी। और इसके बाद 1948 के दिसंबर में ही जेवीपी कमेटी का गठन भी किया गया था, है ना। इसके बाद देखते हैं तेलंगाना राज्य का गठन किस वर्ष किया गया था?
तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य फ्रेंड्स, उनतीसवां गठित राज्य जो कि 2 जून 2014 को गठित किया गया था। भारत का उनतीसवां राज्य, आंसर बी। पूछा जाए किससे अलग होकर बनाया गया था, तो ये आंध्र प्रदेश राज्य से अलग होकर बनाया गया था 2 जून सन 2000 को, 2014 को। ठीक है, चलिए इसके बाद 1 मई 1960 को किन दो राज्यों को व्यवस्थित किया गया था? तो देखिए 1956 में भारत में 14 राज्य थे, है ना, 14 स्टेट थे और 6 Union Territories थी। इन 14 राज्य में से एक राज्य था बॉम्बे स्टेट, है ना, मुंबई स्टेट या बॉम्बे स्टेट। जब बॉम्बे स्टेट में, क्योंकि दो भाषा के लोग रहते थे, एक मराठी और एक गुजराती, तो गुजराती भाषी जो लोग थे उन्होंने एक अलग राज्य की मांग की और महागुजरात आंदोलन चलाया। तब 1960 में 1 मई 1960 को बम्बई स्टेट को अलग किया गया और दो राज्य बनाए गए, एक बना महाराष्ट्र और एक बना गुजरात राज्य। तो 1 मई 1960 को किन दो राज्यों का गठन किया गया था फ्रेंड्स? तो महाराष्ट्र और गुजरात राज्य का गठन किया गया था। महाराष्ट्र राज्य मुंबई स्टेट के स्थान पर ही था और गुजरात को अलग से बनाया गया है, तो पंद्रहवें राज्य के रूप में ये अनुसूचित किया जा सकता है। ठीक है, आंसर यहां पर डी हो जाएगा। क्लियर? 1 मई 1960 को महाराष्ट्र और गुजरात दो नए राज्य बनाए गए थे। इसके बाद देखते हैं वर्तमान में भारत में कितने राज्य व केंद्र शासित प्रदेश है। सिंपल, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। वर्तमान में भारत में, स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था वीडियो के, कितने 28 राज्य और 8 Union Territories वर्तमान में देखने को मिलती है। ओके, आंसर ए, इजी है, काफी इजी है। इसके बाद देखते हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश कब घोषित किया गया था? तो देखिए, जब जम्मू कश्मीर भारत का पूर्ण राज्य था तब भारत में राज्यों की संख्या 29 थी और Union Territories 7 थी। आगे चलकर 31 अक्टूबर 2019, 2019 में जम्मू कश्मीर से धारा 370 को हटा दिया गया था और 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर को डिवाइड करके जम्मू कश्मीर और लद्दाख ये दो Union Territories बना दी गई। तो जम्मू कश्मीर राज्य खत्म हो गया तो राज्यों की संख्या हो गई 28, दो Union Territories जुड़ गई, लद्दाख अलग हो गई और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर अलग हो गया, तो Union Territories हो गई कितनी? 9। ओके, तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख को यूनियन टेरिटरी 31 अक्टूबर 2019 को बनाया गया था। क्लियर? ठीक है। भारत का 27वां गठित राज्य कौन सा था? स्टार्टिंग में ही हमने डिस्कस किया, थ्योरी सेक्शन में काफी डिटेल में समझा था, मैप के माध्यम से समझा था। भारत का 27वां गठित राज्य इजी हो जाता है, उत्तराखंड राज्य। कब बना था? डेट याद रखिएगा, 9 नवंबर सन 2000 को।
उत्तराखंड राज्य। ओके, 9 नवंबर सन 2000 को 27वां राज्य बना था। किससे अलग हुआ था? तो यह भारत के उत्तर प्रदेश राज्य से अलग करके बनाया गया था। उत्तराखंड भारत का 27वां राज्य। आगे आ जाते हैं, इसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन राज्य पुनर्गठन आयोग में सम्मिलित नहीं है? तो राज्य पुनर्गठन आयोग जो कि 1953 में गठित किया गया था फ्रेंड्स, इसका एक अध्यक्ष और दो सदस्य थे। अध्यक्ष थे कौन? फजल अली, इसीलिए राज्य पुनर्गठन आयोग को फजल अली आयोग के नाम से जाना जाता है। दो अन्य सदस्य में के एम पणिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू थे। तो कौन सम्मिलित नहीं था? के एम मुंशी सम्मिलित नहीं थे राज्य पुनर्गठन आयोग में। तो आंसर हो जाएगा आंसर ए। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली और दो सदस्य के एम पणिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू थे। क्लियर? इसके बाद देखते हैं सेवेंथ संविधान संशोधन 1956 द्वारा भारतीय संविधान के किस भाग को समाप्त किया गया है? तो देखिए सातवां संविधान संशोधन 1956 में लाया गया था और तब भारत को 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया था राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर। इसके माध्यम से इससे पहले भारतीय संघ जो पार्ट ए, बी, सी और डी में बटा था उसको समाप्त किया गया, क्योंकि अब उसका रिलेवेंट नहीं रह गया था, वो खत्म हो गया था, उसकी उपयोगिता खत्म हो गई थी। तो ये भाग सात में शा-, शामिल था भारतीय संविधान के। भाग सात में भारतीय संघ क्षेत्र को A B C D part में बांटा गया था। तो जैसे ही भारतीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया, वैसे ही इसकी उपयोगिता खत्म हो गई। तो भाग सात को सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट 1956 के द्वारा क्या कर दिया गया? खत्म। आंसर क्या हो गया? सी। ओके, इसके बाद आते हैं भारत का सोलहवां गठित राज्य कौन सा था? सिक्सटीन्थ, सोलहवां गठित राज्य की बात करें तो देखिए भारत का पंद्रहवां राज्य हम गुजरात को मान लेते हैं, महाराष्ट्र और गुजरात बने थे, तो गुजरात पंद्रहवां राज्य, सोलहवां राज्य बना था भारत का नागालैंड। याद रखिएगा नागालैंड भारत का सोलहवां राज्य बना था तेरहवें संविधान संशोधन के द्वारा 1963 में। तेरहवां संविधान संशोधन कब किया गया था? 1963, नागालैंड। ठीक है, भारत का सोलहवां राज्य बना था। कब कभी पूछ लिया जाए किससे अलग होकर बनाया गया, तो ये असम राज्य से अलग होकर बनाया गया है। आंसर हो जाएगा आंसर बी। क्लियर? इसके बाद देखते हैं सिक्किम को भारतीय संघ में कब शामिल किया गया था? तो सिक्किम पहले एक ऑटोनॉमी थी फ्रेंड्स, भारत के द्वारा केवल उसको संरक्षण प्राप्त था, वो भारत से अलग था। 1975 में छत्तीसवां संविधान संशोधन किया गया था। छत्तीसवां संविधान संशोधन कब? 1975। और छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1975 में सिक्किम को भारतीय संघ में शामिल कर लिया गया था। ठीक है, चलिए इसके बाद देखते हैं राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित किया गया। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 में पारित किया गया था और इसी के आधार पर भारत में 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे 1956। आंसर हो जाएगा सी। इसके बाद देखते हैं निम्नलिखित में से कौन एक संघ शासित प्रदेश नहीं है? इनमें से कौन यूनियन टेरिटरी नहीं है वर्तमान में, यह पूछा गया है। तो देखिए लक्षद्वीप एक यूनियन टेरिटरी आप जानते हैं, दादर नगर हवेली भी है और पुडुचेरी भी है। नागालैंड भारत का सोलहवां गठित राज्य, तो ये यूनियन टेरिटरी नहीं है, आंसर डी हो जाएगा। ठीक है ना। चलिए देखिए, अगर आपने थ्योरी सेक्शन को देखा होगा तो फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन वहीं से रिलेट कर रहे हैं, आपको कोई भी क्वेश्चन में अभी तक डाउट नहीं आया होगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूं थ्योरी सेक्शन को एक बार जाकर देख लेना, तो आपको सारे राज्यों के बारे में सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, जितने भी डाउट होंगे वो भी आपके इजीली सॉल्व हो जाएंगे। उसके बाद जब आप mcqs को लगाएंगे बहुत तो बहुत ही इजीली सॉल्व कर पाएंगे, है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया उनतीसवां राज्य कौन सा था? अभी हमने बात की थी, उनतीसवां राज्य तेलंगाना 2 जून 2014 को किससे अलग होकर बना था? आंध्र प्रदेश राज्य से। आंसर डी, तेलंगाना। भारत का कौन सा राज्य? उनतीसवां गठित राज्य कौन बना? तेलंगाना। हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था। तो हिमाचल प्रदेश राज्य की बात करें फ्रेंड्स तो 1956 में यह भारत के 6 केंद्र शासित प्रदेशों में शामिल था, लेकिन आगे चलकर 1971 में इसे भारत का 18वां राज्य बना दिया गया। किसे? हिमाचल प्रदेश को। आंसर सी हो जाएगा, है ना। किस संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत सिक्किम को भारत का एक सहराज्य बनाया गया था? अभी हमने बात की है, वहां पर हमने ईयर देखा था 1975, लेकिन मैंने आपको साथ ही साथ संशोधन भी बताया था। छत्तीसवां संविधान संशोधन है, है ना। किस संविधान संशोधन के अंतर्गत सिक्किम को भारत का एक सहराज्य बनाया गया है? तो छत्तीसवां संविधान संशोधन कब किया गया था? 1975 में। इसके बाद देखते हैं, संविधान लागू होने के पश्चात निम्न में से कौन भारतीय संघ का एक आरक्षित राज्य था? सेम क्वेश्चन है, थोड़ा सा घुमाकर पूछा गया है। भारत का आरक्षित राज्य था संविधान लागू होने के बाद कौन? सिक्किम। इसे भारत में तो 1975 में शामिल किया गया है ना, तो आजादी के बाद से यह सहराज्य के रूप में काम कर रहा था, एक ऑटोनॉमी के रूप में काम कर रहा था। Answer D.
इसके बाद देखते हैं किस वर्ष गोवा सहित अन्य क्षेत्र या अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया। तो पहले ही क्वेश्चन में मैंने आपको इसके बारे में बताया था, गोवा, दमन और दीव पुर्तगाली जो बस्तियां थी फ्रेंड्स, उन्हें 1961 में ऑपरेशन विजय अभियान चलाकर भारतीय संघ में शामिल किया गया था। कब किया गया था? 1961 में। इजी सा क्वेश्चन। ओके, तो आपको सभी MCQs यहां पर इजीली समझ में आ गए होंगे, क्योंकि आपने थ्योरी सेक्शन को उम्मीद करता हूं कि देखा होगा, तो वहां पर हमने सभी फैक्ट पर बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया था। आपको ये सेशन कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा, और लास्ट का थ्योरी सेशन से क्या आपको कोई डाउट है ये भी आप कमेंट में जरूर बताइएगा, तो उसे नेक्स्ट वीडियो में हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।